साफ चमकती और बेदाग स्किन भला किसे पसंद नहीं, लेकिन जो वर्किंग लोग हैं उन्हें तो बाहर जाना ही होता है और बाहर जाने से धूप, धूल, मिट्टी, पसीने आदि के प्रभाव से स्किन पर गंदगी की परत जमने लगती है, जिसके कारण स्किन का निखार छिन जाती है। आजकल लोगों को इतना टाइम कहाँ है जो अपने स्किन की देखभाल अच्छे से कर पाएँ। तो ऐसे में रात के समय अपनाए जाने वाला यह नुस्खा आपके लिए बेहद ही कारगर साबित होगा। आपको बस करना यह है कि दूध में एक चुटकी हल्दी को मिलाकर लगाना है और बस दिखने लगेगा इसके बाद इसका असर। तो चलिए जानते हैं कि किस तरह हल्दी और दूध को चेहरे पर लगाया जा सकता है, जिससे चेहरे पर प्राकृतिक निखार देखने को मिलेगा। दूध पोषक तत्वों से भरपूर होता है, सिर्फ सेहत ही नहीं बल्कि स्किन पर भी इसके अनेकों फायदे देखने को मिलते हैं। दूध में vitamin, biotin, potassium, calcium, lactic acid, magnesium, protein और सेलेनियम की अच्छी मात्रा पाई जाती है। कच्चा दूध स्किन पर जमी गंदगी से छुटकारा दिलाता है। यह फाइन लाइंस और झुर्रियों को कम करने में असरदार है। इसके इस्तेमाल से स्किन को हाइड्रेशन और ग्लो मिलता है, साथ ही यह त्वचा को नुकसान पहुंचाने वाले फ्री रेडिकल्स का खात्मा करने में मददगार साबित होता है। वहीं हल्दी औषधीय गुणों से भरपूर होती है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसके इस्तेमाल से स्किन पर एकने की वजह से बनने वाले बैक्टीरिया दूर होते हैं। यह स्किन से टैनिंग को दूर करती है। हल्दी बेजान त्वचा को निखारती है, डार्क सर्कल्स को दूर करने में असरदार है और स्किन की पिगमेंटेशन को भी हल्का करने में मददगार है। चेहरे पर हल्दी और दूध लगाने से स्किन को चमक, निखार और ब्लीचिंग गुण मिलते हैं। तो चलिए जानते हैं कि दूध और हल्दी चेहरे पर हम कैसे लगाएं। हल्दी और कच्चे दूध को आप दिन के समय में भी लगा सकते हैं और आप इसे रात के समय में भी लगा सकते हैं। तीन से चार चम्मच दूध में चुटकी भर हल्दी मिलाएं और चेहरे पर मलें। इसे चेहरे पर दो से तीन मिनट के लिए उंगलियों को गोलाई में घुमाते हुए लगाएं और फिर पानी से धो लें। चेहरा धो लेने के बाद आप मॉइस्चराइजर लगाकर सो सकती हैं। इस नुस्खे को हफ्ते में दो से तीन बार आजमाया जा सकता है। आपको स्किन पर अच्छा असर देखने को मिलेगा। दूध और हल्दी को चेहरे पर फेस मास्क की तरह भी लगाया जा सकता है। इसके लिए एक कटोरी में दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी लें और उसमें ज़रूरत के अनुसार दूध और आधा छोटा चम्मच हल्दी मिला लें। इस फेस पैक को चेहरे पर पंद्रह से बीस मिनट के लिए लगा के रखें, उसके बाद धो लें। चेहरा निखरा हुआ नजर आने लगेगा कुछ ही दिनों में आपके लिए।